क्या आप चाहते हैं कि आपका कंप्यूटर कुछ इस तरह से चले? अगर हाँ तो इस वीडियो में बने रहिए, क्योंकि मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि आप सिर्फ बीस हज़ार से कम के बजट में एक ऐसा ही सेटअप, एक ऐसा ही Trading pc कैसे बिल्ड कर सकते हैं जो कि तीन मॉनिटर्स आराम से हैंडल कर सकता है और आप उसमें मल्टीपल चार्ट्स लगा सकते हैं, मल्टीपल ट्रेडिंग अकाउंट्स लगा सकते हैं और मल्टीपल वे में ट्रेड कर सकते हैं। एक स्क्रीन पे बैंक निफ्टी, एक स्क्रीन पे निफ्टी, एक स्क्रीन पे ऑप्शंस के चार्ट लगा के आप बहुत ही अच्छे से ट्रेड कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं पहले कि हमें ये सेटअप बनाना कैसे है। मिलते हैं आपसे स्क्रीन पर। देखिए सबसे पहले, हाँ देखिए सबसे पहले हम कुछ बेसिक्स जान लेते हैं कि कंप्यूटर में आखिर कौन-कौन से पार्ट्स यूज़ होते हैं। देखिए सबसे पहले आपका एक ये सीपीयू कैबिनेट रहता है, इसे हम सीपीयू केस कहते हैं। उसके बाद से एक पावर सप्लाई यूनिट लगी रहती है, हाँ, फिर उसके बाद से रैम स्टिक लगी रहती है, ग्राफिक कार्ड लगा रहता है, मदरबोर्ड रहती है और एसएसडी या हार्ड ड्राइव रहती है। ठीक है, हार्ड ड्राइव में हमारी स्टोरेज रहती है, रैम हमारे बेसिक ऑपरेशंस को कंट्रोल करता है, सीपीयू हमारा मेन पार्ट होता है, पावर सप्लाई यूनिट, ये सारी चीज़ें हमें एक पीसी बिल्ड करने के लिए चाहिए। मैंने सबसे बेस्ट पार्ट, सबसे बेस्ट चीज़ें इन सब चीज़ों में आपके बजट में जो कि बीस हज़ार है, चूज़ करके आपके लिए रखा हुआ है। ठीक है, आपको बस ये सारी चीज़ें खरीदनी है, असेंबल करना है और अपने Trading pc को यूज़ करना है। ठीक है, ये Trading pc बनाने के बाद से आपको सिर्फ इन सारे पोर्ट्स में, ठीक है, अपने मॉनिटर्स को कनेक्ट करना है। आपका एक मॉनिटर जाएगा एचडीएमआई पोर्ट में, ठीक है, और दूसरा मॉनिटर आपका जाएगा ये वीजीए पोर्ट में। ठीक है, और अगर आपके पास एक और मॉनिटर है तो जो मैं आपको मदरबोर्ड बताने वाला हूँ उसमें एक और पोर्ट दिया हुआ है, मदरबोर्ड एक और मॉनिटर एक्स्ट्रा लगाने के लिए। ठीक है, देखिए पहले आपको पूरा इस जो भी मैं सामान बता रहा हूँ वो सामान मंगाना है ऑनलाइन, लगभग बीस हज़ार रुपये का पड़ेगा। इसे किसी से असेंबल करवाना है, या तो अगर आप एक टेक गीक हैं तो खुद ही खुद ही असेंबल करना है। ठीक है, उसके बाद से आपको तीन एक्स्ट्रा मॉनिटर्स लेने हैं और यहाँ पे ऐसे सेटल करना, मतलब एक, एक मॉनिटर इसमें, एक मॉनिटर इस आपका वीजीए पोर्ट में और एक मॉनिटर आपका डिस्प्ले पोर्ट में। उसके बाद से आपको मॉनिटर्स की कुछ सेटिंग्स भी चेंज करनी पड़ती है, जो कि मैं वीडियो में आपको आगे बताऊंगा। ठीक है, खैर फिलहाल हम आते हैं अपने प्रोडक्ट्स की लिस्ट पे। सबसे पहले तो हमें चाहिए एक सीपीयू कैबिनेट, हमारा मेन पार्ट ऑब्वियसली इसी के अंदर सारी चीज़ें जाएंगी। तो मैंने ये चिप्ट्रॉनिक्स का सीपीयू कैबिनेट आपके लिए चूज़ करके रखा है। इसका प्राइस देखिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, twenty one hundred seventy two rupees, और इसकी रेटिंग भी बहुत ज़्यादा अच्छी है। लगभग ढाई हज़ार लोगों ने इसे चार स्टार दिए हुए हैं। आप ये केस खरीद लीजिए, ऑलमोस्ट ढाई हज़ार रुपये का, एक दो हज़ार रुपये का पड़ेगा। फिलहाल इस पर कार्ड डिस्काउंट्स भी चल रहे हैं। ठीक है, दूसरी चीज़ जो आपको चाहिए वो है आपकी एक एसएसडी। ठीक है, एसएसडी में आपकी सारी स्टोरेज रहेगी। आपको हार्ड डिस्क इसलिए नहीं लगाना है क्योंकि हार्ड डिस्क स्लो होती है और एसएसडी फास्ट होती है। ठीक है, आपको बहुत अच्छी डील मिल रही है, पाँच सौ जी बी की एसएसडी आपको छब्बीस सौ रुपये में मिल रही है क्रूशियल की। आप इसे लीजिए, बहुत आराम से आपके ट्रेडिंग के काम के लिए और कुछ बेसिक लाइक वीडियोस वगैरह स्टोर करने के लिए इतना स्टोरेज स्पेस बहुत है, सफिशिएंट है, मोर देन इनफ है। ठीक है, तीसरी चीज़ जो हमें चाहिए वो है हमारा रैम। मैंने आठ जी बी आपके लिए रैम सेलेक्ट करके रखा है। दो मॉनिटर्स चलाने के लिए आठ जी बी रैम बहुत मोर देन इनफ है। यह है अडाटा का एट जी बी का D D R four RAM thirty two hundred megahertz, इसकी कीमत बाईस सौ पचहत्तर रुपये है और इसकी रेटिंग वगैरह आप चेक कर सकते हैं। मैंने जो भी प्रोडक्ट्स आपके लिए चूज़ किए हैं सबकी रेटिंग बहुत ही ज़्यादा अच्छी है, ठीक है। खैर उसके बाद आते हैं हमारे प्रोसेसर पे, जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट होता है कंप्यूटर का। देखिए हम अब क्योंकि हमारा बिल्ड जो है बीस हज़ार रुपये का है, हम इसमें ग्राफिक कार्ड नहीं लगाएंगे, लेकिन जो मैं आपको प्रोसेसर रिकमेंड करने जा रहा हूँ, ये प्रोसेसर अकेले इसमें इतनी कैपेबिलिटी है कि आपका जो है ये दो से तीन मॉनिटर्स खुद के दम पे चला सकता है। ये इतना ज़्यादा पावरफुल प्रोसेसर है। ये सिर्फ ए एम डी में, राइजन में ही मिलता है आपको। आप अगर इंटेल में जाएंगे तो आपको इतना पावरफुल प्रोसेसर नहीं मिलेगा, ठीक है। मैंने आपके लिए चूज़ करके रखा है राइजन थ्री का थर्टी टू हंड्रेड जी। ये मोस्टली आउट ऑफ स्टॉक रहता है, बट इस टाइम पहले आउट ऑफ स्टॉक रहता था, अब इस टाइम अच्छी कंडीशन की वजह से मिल रहा है। फिलहाल ये आपको नौ हज़ार रुपये का पड़ेगा, ठीक है। और कार्ड डी कार्ड डिस्काउंट्स वगैरह, एस बी आई क्रेडिट कार्ड वगैरह के डिस्काउंट्स लगा के ये आपको नौ सौ रुपये और कम है, मतलब ये लगभग आपको आठ हज़ार रुपये में ये पड़ेगा, ठीक है। ये क्योंकि एक ए पी यू है, सी पी यू नहीं है, ये एक ए पी यू है, मतलब इसके अंदर इनबिल्ट ग्राफिक कार्ड है, तो आप इस प्रोसेसर में ही आप अपने मॉनिटर्स को कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। मैं आपको फिर आगे बताता हूँ कैसे, मैंने आपको बताया वो तरीका कि कैसे आप कनेक्ट कर सकते हैं। क्या उसके बाद आता है हमारा पावर सप्लाई यूनिट, जो कि हमारे इन सारे कंपोनेंट्स को पावर देगा। हाँ, उसके लिए मैंने आपके लिए एंट ई स्पोर्ट्स का वी एस फोर हंड्रेड वाट का पावर सप्लाई चूज़ करके रखा हुआ है। पावर सप्लाई हमें कम, मैंने कम इसलिए चूज़ करके रखा है क्योंकि हमें ट्रेडिंग करनी है, ठीक है। लाइट जाने पे हमारे पास एक बैकअप रहना चाहिए कि हम ट्रेड कर सके, मतलब हमारा इन्वर्टर जो है हमारे डेस्कटॉप का लोड उठा सके। तो मैंने 400 वाट का पी एस यू आपके लिए सेलेक्ट करके रखा है एंट ई, एंट ई स्पोर्ट्स का, ठीक है। बहुत आराम से ये आपके सारे पार्ट्स, सारी चीज़ों को हैंडल कर लेगा। और अब जो हमारा सबसे मेन पार्ट आता है वो है हमारा मदरबोर्ड। देखिए टोटल छः पार्ट्स यूज़ होते हैं, कैबिनेट, आपका S S D storage device, RAM, processor. ये प्रोसेसर सी पी यू ना हो के ए पी यू, आपको यही वाला प्रोसेसर लेना है, Ryzen three thirty two hundred G, link description box में है, ताकि आपके ये एक्स्ट्रा मॉनिटर्स चला सके। हम एक्स्ट्रा मॉनिटर्स इसलिए चलाने हैं क्योंकि मल्टीपल स्क्रीन पर अगर मल्टीपल चार्ज लगे रहेंगे तो हमारे लिए बहुत कन्वीनियंट रहेगा। आपका पावर सप्लाई यूनिट। अब सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ बचती है वो है हमारा मदरबोर्ड। मदरबोर्ड क्योंकि इस वेबसाइट पे महंगा, अमेजन पे महंगा मिल रहा था, मैंने एम डी कंप्यूटर्स पे वो भी आपके लिए सेलेक्ट करके रखा है, ठीक है। वो है ए एस रॉक का ए थ्री ट्वेंटी मदरबोर्ड, ठीक है। बहुत ही प्यारा मदरबोर्ड है और ये इसकी सबसे बड़ी खासियत ये है कि एक साथ तीन मॉनिटर्स को सपोर्ट करता है, ठीक है। ये आप देख पा रहे होंगे। हाँ, आ, आपको वो इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है। ये ए एस रॉक का A three twenty M H D V R four point O motherboard, ठीक है। तीन हज़ार सात सौ रुपये में आपको ये मदरबोर्ड मिल जाएगा। आप इस मदरबोर्ड की सबसे बड़ी खासियत देखिए, ठीक है, कि ये एक साथ चार तीन मॉनिटर्स आपके सपोर्ट कर सकता है, ये अगर आप ध्यान से देख पा रहे होंगे। हम्म, तो इसमें तीन पोर्ट्स है। पहला एक सफ़ेद रंग का, इसको DVI port बोलते हैं। आपको एक DVI to HDMI cable लेना पड़ेगा एक मॉनिटर इससे कनेक्ट करने के लिए। दूसरा VGA port है, इसमें आप अपने नॉर्मल मॉनिटर्स को कनेक्ट कर सकते हैं। और तीसरा HDMI port है। सारे मॉनिटर्स के साथ आपको एक HDMI cable और एक VGA cable मिलती है। एक मॉनिटर आपका इस VGA cable port में जाएगा, एक मॉनिटर आपका इस HDMI port में जाएगा, ठीक है। बाकी ये आपका USB लगाने के लिए, पेन ड्राइव्स वगैरह लगाने के लिए, ये कीबोर्ड माउस एक्सेट्रा लगाने के लिए। खैर, तो ये था हमारा टोटल बिल्ड, हाँ, कि कैसे हमें बीस हज़ार के बजट के अंदर एक ऐसा पीसी बिल्ड करना है जो कि आराम से दो से तीन मॉनिटर चला सके। आपको स्पीड की टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो प्रोसेसर मैंने आपको रिकमेंड किया है राइजन थ्री बहुत ही ज़्यादा पावरफुल प्रोसेसर है, ठीक है, और बहुत सारे हैवी लोड्स ये चार्ट वगैरह के बहुत आराम से ले सकता है। अब देखिए, हमें मॉनिटर्स तो हमने कनेक्ट कर लिया, लेकिन दिक्कत ये होती है कि सारे स्क्रीन पे एक ही चीज़ डिस्प्ले होने लगती है, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, उसके लिए हमें इस मॉनिटर्स कनेक्ट करने के बाद आना है अपने डेस्कटॉप पे और राइट क्लिक करना है, और हमने आना है अपने डिस्प्ले सेटिंग्स में। ये आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पे डिस्प्ले सेटिंग्स पे आना है, ठीक है। डिस्प्ले सेटिंग्स में आने के बाद आपने जितने मॉनिटर लगाए हैं वो ऐसे इसमें ऐसे कुछ शो करने लगेंगे, मतलब वन टू थ्री करके ऐसे शो करने लगे। अगर आपको पता नहीं चला कौन सा मॉनिटर कौन सा है, बस आइडेंटिफाई पे क्लिक कीजिए, ये अपने आप आइडेंटिफाई कर देगा कि ये पहला नंबर का मॉनिटर कौन सा है, दूसरा नंबर का मॉनिटर कौन सा है, तीसरा नंबर मॉनिटर कौन सा है, ठीक है। फिर आपने जिस हिसाब से अपने मॉनिटर्स को रखा है, ठीक है, एक दो तीन, मतलब जिस हिसाब से भी आपने अरेंज किया, मान लीजिए आपका पहला मॉनिटर दूसरे वाले के बगल में, तो आपको सिर्फ इसको ऐसे पकड़ के अरेंज कर देना है, ठीक है, ऐसे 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 आपको अरेंज कर देना है और अप्लाई पे क्लिक कर देना है। जैसे आप अप्लाई करेंगे आपके सारे मॉनिटर्स इंटरकनेक्ट हो जाएंगे और एक सिंगल मॉनिटर्स की तरह फंक्शन करने लगेंगे, ठीक है। मतलब आप माउस उठा के एक ही माउस को सारी स्क्रीन पे यूज़ कर सकते हैं, आप एक ही माउस को सारे, मतलब एक ही स्क्रीन को, एक ही चार्ट को अलग-अलग स्क्रीन पे लगा सकते हैं, अलग-अलग चीज़ों पे अलग-अलग चीज़ें चलेंगी। कभी अगर गलती से अगर आपकी दो स्क्रीन पे सेम चीज़ आ रही है, ठीक है, तो, तो जिन दो मॉनिटर्स पे सेम चीज़ आ रही है उसको क्लिक कीजिए, ठीक है, और नीचे ऑप्शंस में आइए, आपको यहाँ पे थोड़ा नीचे ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है, थोड़ा नीचे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा एक्सटेंड डेस्कटॉप, मल्टीपल डिस्प्लेज में extend desktop to this displays, ठीक है। इस पर आप क्लिक कीजिए और डुप्लीकेट वाले ऑप्शन अगर सेलेक्टेड है, डुप्लीकेट डेस्कटॉप वन और डेस्कटॉप थ्री, तो उसमें उसको अनटिक करके सीधे extend desktop to this display option पे आपको क्लिक करना है। आपके सारे मॉनिटर्स अलग-अलग हो जाएंगे, सब में आप अलग-अलग चीज़ें, अलग-अलग चार्ट्स, अलग-अलग पैटर्न्स यूज़ कर सकते हैं। मैं आपको फिर से बता रहा हूँ, अगर आपके दो मॉनिटर्स में सेम चीज़ डिस्प्ले हो रही है, दो अलग-अलग मॉनिटर्स में सेम चार्ट्स चल रहे हैं, सेम माउस चल रहा है, तो आपको सिर्फ अपने डिस्प्ले सेटिंग्स में आना है। डिस्प्ले सेटिंग्स में नीचे आके, ठीक है, डिस्प्ले सेटिंग्स में नीचे आके आपको मल्टीपल डिस्प्लेज वाले ऑप्शन पे, हाँ, यहाँ पे एक्स, इस ऑप्शन डुप्लीकेट वाले से हटा के extend desktop to this display पे सेलेक्ट करके यूज़ करना है, ठीक है। खैर, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरा वीडियो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि ट्रेडिंग से रिलेटेड, ट्रेडिंग साइकोलॉजी से रिलेटेड ऐसे ही वीडियोस फ्यूचर में आते रहेंगे। अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए। ये पूरे सेटअप का कॉस्ट आप कैलकुलेट कर लीजिएगा, ऑलमोस्ट बीस इक्कीस हज़ार रुपये है, लेकिन अमेजन का कार्ड ऑफर लगा के लाइक चार हज़ार का मदरबोर्ड और आपके सत्रह हज़ार के लगभग ये सारे बाकी प्रोडक्ट्स, ये सारे प्रोडक्ट्स का लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। हाँ, अमेजन का कार्ड डिस्काउंट लगा के आपको इस पर पंद्रह सौ डिस्काउंट मिल जाएगा। ये बीस हज़ार के अंदर बन रहा है और ये आपके day to day trading usage के लिए बहुत ही ज़्यादा सफिशिएंट है। आप इसके साथ कोई भी कीबोर्ड माउस का कॉम्बो ले लीजिए, हज़ार डेढ़ हज़ार रुपये का, आप वो आप अपने हिसाब से डिसाइड कर सकते हैं। कीबोर्ड मॉनिटर सब आप अपने हिसाब से डिसाइड कर सकते हैं। मॉनिटर्स में मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप चौबीस इंच पे रहिए, सत्ताईस इंच पे मत जाइएगा, क्योंकि सत्ताईस इंच पे फुल एच डी मॉनिटर्स की स्क्रीन फटने लगती है, ठीक है, आपको वही चीज़ें ब्लरी दिखने लगती हैं। खैर, वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरा वीडियो लाइक कीजिए। हाँ, और अगर ट्रेडिंग और ट्रेडिंग साइकोलॉजी से रिलेटेड, ट्रेडिंग की दुनिया से रिलेटेड कोई भी अच्छा वीडियो चाहिए तो प्लीज़ मेरा चैनल लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैव अ ग्रेट डे।